हेलो एवरीवन, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ two colour new sweater design. चलिए ये design कैसे बनाते हैं बना के देखते हैं। design बनाने से पहले आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जो मैं नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो चलिए design की पहले सिलाई ध्यान से देखिए। ये design बनाने के लिए देखिए मैंने सिक्स सिक्स प्लस करके इसमें फंदा लिया और ये देखिए मैंने नौ नंबर सिलाई से मैं ये design बना रही हूँ क्योंकि ये सॉफ्ट वूल है, ये तीन धागा वाला वूल है देखिए। तो चलिए design की पहले सिलाई ध्यान से देखिए। पहले सिलाई में इसमें मैं दूसरा धागा लगाऊंगी। तो सबसे पहले आप बॉर्डर बना लीजिए, उसके बाद आप design बनाइए। तो मैंने दो सिलाई देखिए, सीधा की तरफ से सीधा और उल्टा की तरफ से उल्टा मैंने दो सिलाई बनाया। अब मैं इसमें design डालूंगी। एक सिलाई में पूरा सीधा की साइड से सीधा सीधा वाइट धागा से निकालूंगी। पूरा एक सिलाई में बनाऊंगी वाइट धागा से। पूरे सिलाई आपको सीधा सीधा बीनना है वाइट धागा से। दो सिलाई आपको बना लेना है, सीधा की तरफ से सीधा और उल्टा की तरफ से उल्टा। देखिए पूरा सिलाई मैं बना लूंगी। देखिए फर्स्ट रो हमारे पूरा सिलाई सीधा सीधा मैंने बना लिया वाइट धागा से। अब रो टू उल्टा साइड, ये सिलाई भी पूरा सिलाई आपको उल्टा उल्टा ही बीनना है। पूरा सिलाई आपको उल्टा बीन लेना है इसमें। इसी तरह से रो टू बीनना है। तो देखिए टू रो हमारे कंप्लीट हो गया। पूरा सिलाई मैंने उल्टा उल्टा बनाया। और प्लीज फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत कीजिए, शुरू से लेकर एंड तक पूरा वीडियो देखिए।
ये देखिए, ये टू टू रो का ही डिज़ाइन है। हमारे व्हाइट से टू टू सिलाई मैंने बना लिया। अब ये धागा इसमें चेंज हो जाएगा। अब हमारे डिज़ाइन डलेगा तो ध्यान से देखिए। ये पहला फंदा है, पहला फंदा स्टिच वाला है। अब देखिए एक, ये दो दो फंदा मैंने ग्रीन से बीना और एक स्टिच वाला है तो तीन फंदा ग्रीन से बीना। अब देखिए एक, ये दो दो फंदा मैंने स्लिप कर लिया। अब फिर से देखिए एक, दो, तीन, चार चार फंदा ग्रीन से बीना। अब फिर से देखिए बीच में एक, ये दो दो फंदा स्लिप कर लिया। अब फिर से एक, दो, तीन, चार चार फंदा ग्रीन से बिना, एक, दो, तीन, चार। अब दो फंदा स्लिप कर लेना है। देखिए एक, ये दो, दो फंदा स्लिप किया। अब फिर से चार फंदा बीन लेना है। एक, ये दो, तीन, चार, चार फंदा फिर से ग्रीन से बीना। अब दो फंदा स्लिप, एक, ये दो, एक, दो, तीन, चार, चार फंदा ग्रीन से बीना। लास्ट का देखिए एक, दो, दो फंदा स्लिप किया। इसी तरह से आपको पहले सिलाई कंप्लीट करना है। तीन फंदा ग्रीन बीना, दो स्लिप, चार ग्रीन, दो स्लिप, चार ग्रीन, दो स्लिप, चार ग्रीन बिना, दो स्लिप किया, चार ग्रीन बिना, दो स्लिप किया। इसी तरह से आपको रो थ्री कंप्लीट करना है। अब रो फोर उल्टा साइड। अब उल्टा साइड में ध्यान से देखिए क्या करना है। अब देखिए रो फोर्थ उल्टा साइड है। अब ध्यान से देखिए ये जो हमारे दो दो फंदा बीच में व्हाइट दिख रहा है, अब इसमें हमारे डिज़ाइन बनेगा, तो ध्यान से देखिएगा। ये दो फंदा मैंने शुरुआत में, लास्ट में दो फंदा मेरा व्हाइट है, तो एक फंदा मैं बीन लूँगी। देखिए एक फंदा बीन लिया। अब हमारे इसमें डिज़ाइन शुरू होता है। तो देखिए ये जो ग्रीन फंदा मेरा चार फंदा मैंने ग्रीन लिया बीच में, तो ये दो फंदा इसमें आ जाएगा और एक व्हाइट ये बीच में आ जाएगा। तो इसका भी दो दो ग्रीन, इसका भी व्हाइट जो है इसके बीच में आएगा, एक व्हाइट इधर से आएगा। तो इसमें थोड़ा सा आप ध्यान से देखिए, ये जो ये इधर वाला जो फंदा है इसको आगे की साइड से हमें इस साइड लेना है। तो क्या करना है, पहले ये जो ग्रीन फंदा दो है हमें दिख रहा है, ये दो फंदे को पहले उठाया, ये देखिए दो फंदे को पहले उठाया, अब इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। अब ये जो व्हाइट वाला फंदा है इसको ये देखिए उठा लिया, ये हमारे पीछे की साइड से हो गई। देखिए इसको आगे की साइड लाया मैंने ये दो फंदा। अब ये दो फंदे को इस सिलाई में डाल दूंगी। देखिए एक, ये दो, ये दो फंदे को मैंने इस सिलाई में डाल लिया। अब ये दो फंदे को पहले बीनना है। ये एक, ये दो, दो ग्रीन फंदा बीना। अब ये देखिए व्हाइट फंदा मेरा ये बीच में आ गया। ये देखिए जो हमारे फोर फंदा था, फोर फंदे के बीच में आ गया। तो इसको अब इसको ऐसे ही बीन लूंगी। ये देखिए ये व्हाइट को भी बीन लिया। ये देखिए ये मेरा आगे की साइड से इस साइड आ गया। अब ये देखिए बीच में फिर से दो फंदा व्हाइट आया। अब इस फंदे को इसके बीच में लाना है। तो हमेशा आपको याद रखना है ये जो व्हाइट फंदा है आगे की साइड से ही रहना है, इस साइड से आपको इधर लाना है। तो कैसे लाएंगे, पहले एक व्हाइट को निकाल लेंगे। पहले देखिए पीछे की साइड से है, एक व्हाइट को पकड़ लिया। अब ये तीन फंदे को खोल दिया। देखिए तीन फंदे को खोला। अब ये ग्रीन जो फंदा है ये लेफ्ट वाली सिलाई में इसको उठा लेंगे। देखिए इसको उठा लिया। अब इसको ऐसे ही कर दिया। अब ये दो फंदा बीच में मेरे व्हाइट हो गए, ये दोनों को बीन देना है। देखिए ये व्हाइट फंदे को बीना, ये देखिए बीच में दो फंदा, एक इधर से आया एक इधर से आया। अब ये दो फंदे को भी बीन देना है। ये दो ग्रीन फंदे को बीना, ये देखिए। अब फिर से देखिए ये जो व्हाइट फंदा है ये इस इधर आएगा, ये बीच में आएगा, दो फंदा के बीच में। अब इसको पहले मैंने इधर आगे से इसको पकड़ा था, अब इसको नहीं पकड़ना, अब पहले इसको लेना है। दो ग्रीन फंदा लेना है पहले। देखिए दो ग्रीन फंदे को उठाया। अब ये पीछे से इसको ये देखिए खोल दिया, इसको खोला। अब इसको उठा लेना है दोबारा। ये जो व्हाइट फंदा है इसको उठा लिया। देखिए इसको अब ऐसे किया तो ये बीच में आ गया। अब ये दो फंदा फिर से इसी में डाल लेंगे। ये दो फंदे को डाल लिया। अब ये दो फंदे को पहले बीनना है, पहले ग्रीन दो फंदा बीना, ये देखिए। अब ये व्हाइट को बीनना है। ये देखिए ये दो फंदे के बीच में आ गया। ये दो पहले बीन लिया, अब इसको बीनना है। ये देखिए इसको बीन दिया। अब फिर से देखिए दो फंदा बीच में आ गया। अब इसको इसके बीच में लाना है, दो ग्रीन फंदे को इसके बीच में लाना है, व्हाइट के बीच में। तो कैसे लाएंगे, पहले पीछे से ये व्हाइट फंदा जो है इसको उठा लेंगे। एक फंदा उठाएंगे, दो नहीं उठाना, एक फंदे को उठाना है। अब ये दो को छोड़ दिया। अब ये दोनों को देखिए इधर आगे से इसको उठा लेंगे। ये देखिए अब पहले व्हाइट को बीनना है, अभी उल्टा साइड है, इसको उल्टा ही बीनना है। अब ये दो ग्रीन फंदा बीच में लाया तो ये दो को बीन देना है।
ये दो फंदा को बीन दिया। अब ये दो फंदे को बीना, अब फिर से देखिए ये व्हाइट फंदा है, इसके बीच में लाना है। ये जो फोर फंदा है इसके बीच में लाना है। तो अब व्हाइट को नहीं पकड़ना, पहले अब ये दो ग्रीन फंदे को उठा लेना है। दो ग्रीन फंदे को उठाया, अब पीछे से इसे देखिए इसे छोड़ दिया। अब ये जो व्हाइट फंदा है इसको उठा लूंगी। ये देखिए इसको उठा लिया, इसको ऐसे ही कर दिया तो ग्रीन फंदा इस साइड आ गया। अब पहले दो ग्रीन फंदे को बीनना है, एक, ये दो, दो ग्रीन फंदा को बीना। अब ये व्हाइट फंदा जो है इसको बीनना है। ये देखिए अब फिर से देखिए इसमें दो फंदा व्हाइट आ गया, तो पहले व्हाइट को पकड़ लेंगे, एक फंदा। अब ये दो फंदा को बीच में लाएंगे, देखिए आगे की साइड से ये दो फंदे को उठाया, अब इसको इधर लाया। अब ये दो इसको बीना है। अब ये दो जो फंदा है उठाया हम इस, इस साइड लाया, बीच में ये दो को बीन देंगे। आपको इसी तरह से बीनना है। यही फोर रो का डिजाइन है फ्रेंड्स, इसी को आपको बार बार रिपीट करना है। ये बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। ये देखिए अब पहले दो ग्रीन को बीनूंगी, दो ग्रीन फंदा बीन लिया। अब व्हाइट फंदे को बीनना है। ये देखिए हमारे डिजाइन बन रहे हैं। अब अब फिर से देखिए ये व्हाइट को पकड़ लेंगे पहले, यानी दो फंदा हमारे व्हाइट से बीनते हैं और दो फंदा, दो सिलाई ग्रीन से, दो दो सिलाई की ही डिजाइन है ये। अब ये देखिए ये दो ग्रीन फंदा पहले उठाएंगे, बाद में ये व्हाइट फंदे को उठाएंगे। अब इस साइड लाया, अब ये ग्रीन फंदे को पहले बीनना है, दो ग्रीन फंदा बीना, ये एक व्हाइट फंदा इसको भी बीन लिया। अब ये लास्ट का इसको स्टिच वाला इसको भी बीन लिया। देखिए फोर सिलाई हमारे कंप्लीट हो गया। इसी फोर सिलाई की डिजाइन है, इसी को आपको बार बार रिपीट करना है। तो देखिए अब फिर से हमारे दूसरा डिजाइन शुरू हो जाएगा। अब क्या करना है इसमें, ये जो व्हाइट धागा है पहले जैसे हमने इसमें बीना था फर्स्ट सिलाई, ऐसे ही बीनना है। पूरा सिलाई आपको व्हाइट से बीनना है। दो सिलाई आपको व्हाइट से बीन लेना है, सीधा की तरफ से सीधा और उल्टा की साइड से उल्टा। दो सिलाई बनाने के बाद फिर से आपको यही डिजाइन आपको रिपीट करना है। आशा करती हूँ डिजाइन आपको समझ में आ गया। और प्लीज फ्रेंड मेरी स्क्रीन पर और भी सुंदर सुंदर डिजाइन दिया हुआ है, उसमें देख लीजिए, क्या पता आपको और कोई डिजाइन पसंद आ जाए। अब देखिए दो सिलाई आपको ऐसे ही बना लेना है।
दो सिलाई आपको व्हाइट से बिनना है, फिर दो सिलाई ग्रीन से बिनेगा। तो देखिए इसको उल्टा साइड है, पूरा सिलाई आपको उल्टा उल्टा बनाना है व्हाइट से। इसी फोर सिलाई को आपको बार बार रिपीट करना है फ्रेंड्स। तो देखिए दो सिलाई मेरा व्हाइट से हो गया। अब फिर से दो सिलाई ग्रीन से बनाना है जैसे इसमें बनाया था। और एक सिलाई आपको और बना के दिखा देती हूँ ताकि आपका कोई कंफ्यूजन ना रहे। देखिए स्टिच वाला फंदा है, इसको छोड़ के एक ये दो दो फंदा बिना स्टिच वाला और दो फंदा ग्रीन है। जो पहले सिलाई में बिना था वैसे ही बिनना है। अब ये बीच में दो फंदा फिर से स्लिप कर लेना है। अब फिर से चार फंदा आपको बीन लेना है। देखिए एक, दो, तीन, चार। चार फंदा बीनने के बाद दो फंदा स्लिप किया, फिर से एक, दो, तीन, चार। चार फंदा बीना, अब दो फंदा स्लिप किया, फिर से एक, दो, तीन, चार। दो सिलाई, दो फंदा स्लिप किया। जैसे आपको पहले सिलाई में बनाया था वैसे ही बनाना है। चार फंदा बिना, लास्ट का दो फंदा स्लिप किया। देखिए अब फिर से वही रिपीट करना है। पहला दो फंदा हमारे व्हाइट है तो एक फंदे को बीन लिया। अब एक व्हाइट फंदे को इधर लाना है, दो ग्रीन फंदे को इधर लाना है। तो पहले हम ग्रीन फंदे को उठाएँगे। अब पीछे से इसको व्हाइट को उठाया, ये दो फंदा इसमें फिर से डाल लिया। अब ये दो फंदे को पहले बीन लेना है। ग्रीन जो दो फंदा है पहले इसको बीना, अब ये व्हाइट फंदे को भी बीना। अब ये देखिए बीच में दो व्हाइट आया तो पहले व्हाइट को पीछे से उठा लेंगे। अब इसके बाद ये दो फंदे को फिर इसमें डाल लिया। अब ये देखिए बीच में आ गया। अब ये पहले व्हाइट फंदे को बीना, ये दो फंदा ग्रीन बीना, फिर से देखिए ये दो फंदे उठाया, ये दो ग्रीन को पहले बीन लेना है। अब फिर व्हाइट को बीना। अब ये दो व्हाइट है तो पहले व्हाइट को उठाया, अब ये दो ग्रीन ऐसे किया। अब ये देखिए व्हाइट हमारे बीच में आ गया। अब देखिए एक हमारे व्हाइट है इस साइड, तो देखिए पहले ग्रीन को उठाया, बाद में व्हाइट को उठाएँगे पीछे से।
अब कोई ही दो दो सिलाई को आपको बार बार रिपीट करना है। और प्लीज़ फ्रेंड, मेरी डिज़ाइन अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिए। और स्क्रीन पर दिया हुआ वीडियो को भी एक बार ज़रूर देख लीजिए, उसमें भी बहुत सुंदर सुंदर डिजाइन है फ्रेंड्स। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसे बनी है। ये देखिए हमारे, मैंने ये एट सिलाई आपको बना के दिखा दिया। अब फिर से इसी को रिपीट करना है। दो सिलाई आपको व्हाइट से बीनना है, फिर दो सिलाई ग्रीन से बीनना है। देखिए, चलिए मिलते हुए अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.